कुछ दिन इसे लगातार दूध में उबाल कर पी लें। कितना भी पुराना जोड़ों का दर्द हो, चाहे हड्डियों का दर्द हो, चाहे शरीर में कैल्शियम की कमी हो, पूरी तरह से कैल्शियम की कमी खत्म होगी। ऐसी चुस्ती फुर्ती आएगी दोस्तों इस नुस्खे से, और इस नुस्खे को बच्चों से लेकर बड़े तक सभी इसे ले सकते हैं। हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। यदि आपको भी दोस्तों हड्डियों में दर्द रहता है, चाहे गर्दन का दर्द हो, कमर दर्द हो, घुटनों का दर्द हो, हड्डियों से संबंधित किसी भी प्रकार का यदि आपको दर्द होता है तो इस घरेलू नुस्खे को कुछ दिन तक आप दूध के साथ लेकर देखें, बिल्कुल ही हड्डियों से संबंधित सभी बीमारियां दूर होंगी। कोई खास चीज़ की ज़रूरत नहीं है दोस्तों इस रेमेडी के लिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं दोस्तों इसे बनाने के लिए हमें क्या चाहिए। यहाँ पर मैंने लिया है सूखा नारियल, जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। भरपूर मात्रा में इसमें आयरन होता है और डाइटरी फाइबर होता है। शरीर हमारा ताकतवर बनता है, हमारे शरीर को शक्ति मिलती है नारियल का सेवन करने से। थकावट, कमजोरी दूर होती है नारियल की गिरी को खाने से। और जब हम इस नारियल का प्रयोग दूध के साथ करते हैं तो इसके पोषक तत्वों में चार गुना ज़्यादा वृद्धि हो जाती है। जिन लोगों को शारीरिक दुर्बलता है, कमजोरी है, हड्डियों में दर्द रहता है, उन्हें तो सूखे नारियल का सेवन जरूर करना चाहिए। और इसमें भरपूर मात्रा में आयरन होता है। जो लोग एनीमिक हैं उन्हें भी नारियल का सेवन जरूर करना चाहिए। तो आपको एक छोटा सा टुकड़ा नारियल का लेना है और नारियल के इस टुकड़े को थोड़ा छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है, क्योंकि हमें इसे ग्राइंड करके इसका पाउडर बनाना है। कुछ दिन तक आप इसका सेवन करें दोस्तों। आप चाहें तो इस पाउडर को थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी का बनाकर रख लें ताकि रोज़-रोज़ बनाने की झंझट ना रहे, एक साथ ही बनाकर स्टोर कर सकते हैं। तो मैंने भी एक बड़ा टुकड़ा नारियल का ले लिया है, बाकी टुकड़े को मैं अलग हटाकर रख रही हूँ। तो बहुत ही असरदार रेमेडी है दोस्तों। दिन में एक बार आप इसे दूध के साथ लें, आप खुद देखेंगे दोस्तों कि हड्डियों से संबंधित हर बीमारियों से आपको छुटकारा मिलेगा, आपको खुद को जोड़ों के दर्द से राहत मिलेगी। अगली चीज़ जो हम यहाँ पर ले रहे हैं दोस्तों वो है तिल। तिल जिसे कि हम सीसम सीड भी कहते हैं, भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है। यदि आप केवल एक चम्मच तिल का सेवन करते हैं तो आपको 100 मिलीग्राम कैल्शियम आपके शरीर में मिलता है। तो जो लोग कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए कैल्शियम के सप्लीमेंट लेते हैं, टैबलेट्स लेते हैं, गोलियां खाते हैं दोस्तों, यदि वे एक चम्मच तिल का सेवन करेंगे तो अलग से कैल्शियम सप्लीमेंट लेने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इतना ज़्यादा तिल में कैल्शियम होता है। यदि सफ़ेद तिल नहीं है आपके पास तो आप काला वाला तिल भी ले सकते हैं और ठंड के मौसम में तो आप तिल का उपयोग ज़रूर करें।
आपके शरीर से कैल्शियम की कमी पूरी होगी। ग्राइंडिंग जार में सबसे पहले आपको तिल को डालना है और नारियल को डालना है। चार बड़े चम्मच मैं यहाँ पर सीसम सीड लूँगी, तिल लूँगी और एक बड़ा टुकड़ा यहाँ पर मैं नारियल का जिसे मैंने काट लिया है इसमें डालूँगी। दोनों को मिक्स करके आपको इसका बढ़िया अच्छा फाइन पाउडर बना लेना है। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि जो हम सोचते हैं कि अरे हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी हो ही नहीं सकती, ये गलत है। थकावट, कमजोरी, उठते बैठते समय हड्डियों में यदि तेज दर्द होता है, बाल झड़ते हैं, अनिद्रा की परेशानी है दोस्तों, तो ये सभी लक्षण कैल्शियम की कमी के हो सकते हैं। और कैल्शियम की कमी ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ वृद्ध व्यक्ति में होती है, आजकल बच्चों में भी कैल्शियम की कमी देखी जा रही है दोस्तों। और कैल्शियम की कमी से बच्चों की ग्रोथ रुक जाती है, बच्चों की ग्रोथ अच्छे से नहीं होती है। तो चाहे बच्चे हों, चाहे बड़े हों, चाहे वृद्ध व्यक्ति हो, किसी भी उम्र में शरीर में कैल्शियम कम होने लगता है। तो कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए ये जो घरेलू उपाय है दोस्तों, ये नुस्खा है, बहुत ही ज़्यादा कारगर है। हंड्रेड परसेंट आपको इसका अच्छा रिजल्ट मिलेगा। कुछ दिन आप इसे दूध में डालकर लगातार लें। तो बस ये पाउडर बनकर तैयार है। अब मैं इसे किसी बॉटल में स्टोर करके रख लूँगी। केवल एक बड़े चम्मच पाउडर डालना है। आप इसे किसी भी तरह से ले सकते हैं। आप चाहें तो एक चम्मच पाउडर को बढ़िया अच्छा चबा चबा कर खा लें और गरम-गरम दूध पी लें, या फिर आप इसे दूध में भी मिक्स कर सकते हैं। दूध यदि आप वजन को कम करना चाहते हैं तो कभी भी मलाईदार दूध ना लें। दूध की मलाई को हटाकर ही लें। लो फैट मिल्क लें जिसमें बिल्कुल भी मलाई ना हो। बच्चों को दे रहे हैं तो बच्चों को आप फुल फैट मिल्क दे सकते हैं, अच्छा बढ़िया मलाई वाला दूध दे सकते हैं। तो यहाँ पर तो मैंने दूध की मलाई को बिल्कुल किनारे हटा दिया है, लो फैट मिल्क ही लिया है। दूध अपने आप में एक संपूर्ण आहार है, कैल्शियम का बहुत बढ़िया सोर्स है। साथ ही दूध में भरपूर मात्रा में दोस्तों विटामिन डी होता है जो कि हमारी हड्डियों को मजबूती देता है। तो एक बड़ा ग्लास भर के दूध लिया है जिसे कि अब मैंने गैस पर उबलने रख दिया है। जैसे ही दूध गर्म होगा तभी आपको पाउडर डालना। दोस्तों कभी भी ठंडे दूध में कोई भी चीज़ मिक्स ना करें, नहीं तो कई बार दूध फट जाता है। तो दूध में जैसे ही उबलना स्टार्ट हो रहा था, बॉईल होना स्टार्ट होने ही वाला था, तभी मैंने इस पाउडर को डाला है। ठंडे दूध में ना डालें। और इस पाउडर को डालने के बाद आपको इसे कम से कम चार से पाँच मिनट तक स्लो फ्लेम पर मिक्स करते हुए पका लेना है, ताकि जो तिल है, नारियल है, वो अच्छे गर्म दूध में अच्छी तरह से पक जाए। तो ये देखिए दूध में उबाल आना शुरू हो गया है और इस तरह से मैं बीच-बीच में इसे मिक्स करती जा रही हूँ। आप इस दूध को सुबह नाश्ते में ले सकते हैं, ब्रेकफास्ट में लें, रात को सोते समय भी ले सकते हैं। दिन में एक बार तो ज़रूर लें। परंतु दोस्तों, यदि आपकी हड्डियों में ज़्यादा दर्द है, ज़्यादा तकलीफ़ है जोड़ों में और कैल्शियम की ज़्यादा कमी है तो इस दूध को आप दिन में दो बार भी ले सकते हैं, एक सुबह नाश्ते के समय और एक रात को सोते समय। दूध को यदि मीठा करना चाहते हैं दोस्तों तो आप इसमें डालें मिश्री। ये धागे वाली जो मिश्री होती है बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और इसे लेने से हमारा हीमोग्लोबिन भी बढ़ता है, हमारे हाथ पैर की जलन को कम करती है मिश्री। तो शक्कर का इस्तेमाल आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। डायबिटिक पेशेंट है दोस्तों तो आपको मिश्री भी नहीं डालना है। अगली चीज़ दोस्तों, यदि आपके घर पर मिश्री नहीं है, उस समय आपके पास नहीं है तो आप गुड़ डाल सकते हैं। गुड़ जिसमें कि भरपूर मात्रा में आयरन होता है, जो एनीमिक हैं उन्हें तो गुड़ का सेवन ज़रूर करना चाहिए। हमारी हड्डियों को, हमारे शरीर को मजबूती देता है गुड़, हमारा डाइजेशन को अच्छा करता है गुड़, और भरपूर मात्रा में आयरन होने से दोस्तों ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो दूध में जैसे ही अच्छा उबाल आ जाए तभी आपको गुड़ डालना है। गुड़ यदि आप ठंडे दूध में डालेंगे तो भी दूध कई बार फट जाता है। तो आप देख सकते हैं दूध बढ़िया अच्छा उबलने लगा है, चार से पाँच मिनट हो गए हैं उबलते हुए। गुड़ का छोटा टुकड़ा डालूंगी। यदि बहुत ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा बड़ा टुकड़ा गुड़ का डालें। मैंने यहाँ पर थोड़ा छोटा ही टुकड़ा गुड़ का डाला है। और गुड़ हम खाना अच्छा रहता है, खासकर ठंड के मौसम में आप गुड़ का सेवन ज़रूर करें। तो शक्कर बिल्कुल भी बंद कर दें दोस्तों, शक्कर से हमारे शरीर को कोई पोषक तत्व नहीं मिलता। आपको डालना है मिश्री या गुड़। जो डायबिटिक पेशेंट हैं वो ना तो गुड़ डालें और ना ही मिश्री। बढ़िया अच्छा दूध उबल गया है, गरम-गरम इस दूध को अब हम सर्व करेंगे। बच्चों को दें, बड़ों को दें, हमारे घर के जो वृद्ध व्यक्ति हैं आप उन्हें भी इस दूध को दे सकते हैं, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और बहुत ही आसान घरेलू उपाय है दोस्तों, आप कुछ दिन इसे लें, आपको खुद को ऐसा लगेगा कि अरे वाह, बिल्कुल हमारा जोड़ों का दर्द गायब हो गया, हमें थकावट नहीं लग रही, दिन भर ताजगी और फुर्ती महसूस करेंगे। सुबह अगर आप इसे नाश्ते में लेते हैं दोस्तों तो आप दिन भर एनर्जेटिक रहेंगे, हैप्पी फील करेंगे, स्ट्रेस दूर होगा और अपने आप में कैल्शियम का स्तर बढ़ने लगेगा। तो बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों, आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल।